जब agriculture की बात आती है तो भाई सबकी जुबान पर नाम आ जाता है राजा भाई का, किसानों की आवाज़ राजा भाई। क्यों नाम आ जाता है? इसलिए नाम आ जाता है क्योंकि दिन रात एक ही सोच रहती है अपने किसान भाइयों के लिए मैं ऐसी machine तैयार करूं जिससे उनकी मेहनत कम लगे और काम करने में आसानी रहे। तो आज इस मेले में किन किन मशीनों की सौगात राजा भाई ने किसान भाइयों को दी है, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। भाई बार बार स्वागत है राजा जी का Pashupalan Vikas Manch यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार जी अंकल जी।
नमस्कार बेटा जी, आप आए हैं जहाँ पे स्पेशल हमारी वीडियो टाइम निकाल के आए हैं, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आज मैं आपको ये छोटी सी machine पहले दिखाऊंगा जो घंटों का काम मिनटों में और मिनटों का काम सेकंडों में करेगा। छोटे से छोटा बड़ा से बड़ा फार्मर इसको यूज़ कर सकता है। क्या यूज़ कर सकता है, कैसे उपयोग होगा, वो मैं आपको आपके वीडियो के माध्यम से बताऊंगा।
सबसे पहले तो अपना जो किसान आंदोलन की जीत है उसके लिए बार बार बधाई और सलाम।
मैं सभी सभी फार्मर को बधाई दूंगा और मैं ये चाहता हूं जो नया साल 2020 आया है ये खुशियों में और रंगों में रहना चाहिए ताकि जीवन में उत्साह बढ़ता रहे।
अब अपना आप किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, दिन रात मेहनत करें, मशीनें तैयार करेंगे अंकल जी।
बिल देखिए बिल, बिल बेट, बेटे मेरा सपना है हर हर भाई को जो चाहे गरीब पैदा हो मर, उसने मरना अमीर होके ही मरना चाहिए, क्योंकि अगर अमीर नहीं होगा, जो जैसे पहले मैं बहुत गरीब हुआ करता था, लोगों को मेरे शरीर से बदबू आती थी, अब थोड़ा सा काम बढ़ गया है, थोड़ा पैसा अब हो गया है, अब वही जो मेरे रिश्ते में बुरा नहीं मानिए, जो वही वही दोस्त है, वही रिश्तेदार है, जो उनको आज मेरे शरीर से खुशबू आने लग गई है, जबकि आपका पसीना भी साथ में रहता है।
कहने की बात यही है भाई, मेहनत करो, मशीनें अंकल जी ने तैयार कर दी।
देखिए मेहनत जो करेगा वो आगे जरूर पड़ेगा, लेकिन एक शर्त है, मजदूर भी मेहनत करता है लेकिन उसके पास पैसा नहीं होता। उसका रीजन है एक बड़ा, वो पढ़ा लिखा नहीं है। अगर उस वो पढ़ा लिखा होता तो वो जरूर आगे बढ़ता। हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी क्या थे पहले, भाई साहब चाय बेचते थे, आपको तो हिस्ट्री पता, लेकिन वो पढ़े हुए थे, उनका ब्रेन था, इसलिए आज हमारे प्राइम मिनिस्टर बने हैं। मैं एक छोटी सी एग्जाम्पल दिया, मैं यही चाहता हूँ जो भी मेहनत करिए साथ में पढ़ाई जरूर कीजिए। अगर आप अनपढ़ हैं, मैं फार्मरों को कहूँगा अपने बच्चों को जरूर पढ़ाइए, जरूर मेहनत करके आप अमीर होके मरेंगे।
तो आज जो सौगात दी अपना किसान भाइयों को, उसके बारे में बताओ जी, क्या तैयारी की है?
देखिए आज मैं आपको इस आपके वीडियो के माध्यम से पहले तो ब्रश कटर के बारे में बताऊंगा। ये हमारे जो ब्रश कटर हैं क्यों बेहतर है और अर्थ उगर जो गड्ढा करने वाली machine होती है क्या बेहतर है, मार्केट में और भी बहुत देखे होंगे। ये पहले तो ये बताऊंगा टू स्ट्रोक और फोर स्ट्रोक, फिर ये साइड पैक होते हैं, बैक पैक होते हैं। साइड पैक और बैक पैक में क्या फर्क होता है, ये साइड से आप सिर्फ काटने का काम कर सकते हैं, बैक में आप पीछे लगा के आप साथ में टिलिंग का भी काम कर सकते हैं, मतलब कि मल्टीपर्पज होने वाला है। और जो ये हमारा अर्थ उगर ये पड़ा है, इससे आप गड्ढे करना, फेंसिंग करना, इस तरीके के काम कर सकते हैं।
अच्छा जी, तो इसमें अपना ये जो है डीजल से चलता है जी।
नहीं नहीं नहीं, डीजल से नहीं चलता, ये बड़ी हल्की लाइट मशीनें होती हैं, पेट्रोल से चलती हैं। अगर डीजल से चलेंगी भाई भारी बहुत हो जाएंगी, उठाएगा कौन इनको। जो भी पेट्रोल ऑपरेटेड मशीनें होती हैं वो हल्की रहती हैं।
बिल्कुल, ये जा... तो ये जानकारी देनी भी भाई जरूरी थी, मैंने इसलिए जानबूझ के आपसे डीजल से पूछा कि क्लियर बता दें भाई, पेट्रोल से चलता है, इसकी एवरेज और बता दो।
<laughs> देखिए एवरेज के बारे में ऐसा है, जो टू स्ट्रोक होता है उसमें टू स्ट्रोक में पेट्रोल में आपको मोबिल मिक्स करना होता है, टू टी मिक्स करना होता है। जैसे कि ये हमारा फोर स्ट्रोक पड़ा है,
अगर आपका पशु सेहत से कमजोर है और समय पर नया दूध नहीं होता तो उसे न्यूट्रीडाइट पाउडर खिलाएँ। हर साल पशु से एक बच्चा पाएँ।
जो फोर स्ट्रोक है उसमें अकेला पेट्रोल डाला जाता है। आपने एवरेज की बात की है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन ये कहीं पे भी एवरेज निश्चित नहीं किया जा सकता, क्योंकि हर जगह पे सॉइल की कंडीशन अलग होती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
कहीं पे कम भी खा सकती है, ज़्यादा भी खा सकती है। जैसे कटिंग करना है, अगर बरसात हुई हुई है थोड़ा पेट्रोल ज़्यादा लगेगा, अगर पूरा सूखा है तो पेट्रोल कम लगेगा। इसके लिए निश्चय नहीं किया जा सकता।
निश्चय नहीं किया जा सकता वो बिल्कुल आपकी हाँ।
लेकिन फिर भी जो फोर स्ट्रोक है वो कम से तीस से चालीस परसेंट पेट्रोल कम खाती है।
अच्छा जी।
जी
तो अपना ये जो इसकी कीमत के बारे में और बात कर लेते हैं जी एक बार।
बिल्कुल जी, जो कीमत है हमारी कंपनी ने जो टू स्ट्रोक बावन सीसी जो कि बैक पैक है साढ़े चौदह हज़ार रुपये का है, और जो अपना बावन सीसी फोर स्ट्रोक का है साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये का है। इसके साथ हम देंगे क्या क्या, एक ये फोर्टी टीथ का ब्लेड देंगे, एट्टी टीथ का ब्लेड देंगे, टू टीथ का ब्लेड देंगे, थ्री टीथ का ब्लेड देंगे, और ये एक नाइलॉन थ्रेड साथ में देंगे।
अच्छा जी तो ये अपना क्या क्या काम करते हैं एक बार?
देखिए भाई साहब, जो ये वाला है ये तो घास काटने का काम करेगा, ये थ्री टीथ का अपने छोलों चने की कटाई करनी है उसके काम करेगा, ये झाड़ी फूस काटने के काम करेगा। अगर सूखा है कि आपने बरसात नहीं हुई है, आपने गेहूं को कटाना है या कुछ भी फसल काटनी है तो ये ब्लेड काम करेगा। अगर बरसात हो गई है या बरसीन को काटना है तो आपको 80 टीथ का ब्लेड का प्रयोग करना पड़ेगा। इसके साथ में आपको एक टिलिंग अटैचमेंट फ्री में दी जाएगी। इन दोनों में से कोई भी चूज कर सकता है।
इन दोनों में से एक फ्री दी जाएगी।
बिल्कुल जी बिल्कुल।
तो ये क्या काम करेंगे जी दोनों के बारे में बताओ।
भाई साहब, जो ये वाली टिलिंग अटैचमेंट है, अगर प्लेन एरिया है तो वहां पे यूज होगा, अगर वहां पे कंकर है तो ये वाला यूज किया जाएगा।
ये वाला यूज़ किया जाएगा और ये इनमें से एक फ्री है इसके साथ।
अगर बिल्कुल इसके साथ फ्री है। अगर टिलिंग अटैचमेंट मेरे फार्मर भाई नहीं देना लेना चाहते, उसका तीन हजार रुपया माइनस हो जाएगा।
तो ये अपना इसकी कीमत हम तीन हज़ार रुपये लगा सकते हैं जी।
बिल्कुल जी बिल्कुल, मतलब कि साढ़े चौदह हजार में इंक्लूड है। अगर ये टिलिंग अटैचमेंट नहीं लेना चाहते तो तीन हजार रुपये कम हो जाएगा।
तो फिर अपना साढ़े ग्यारह हज़ार के
ये साढ़े ग्यारह हजार का रह जाएगा, वो साढ़े सोलह हजार का रह जाएगा।
वो साढ़े सोलह हज़ार का रह जाएगा। तो कौन कौन से ये जितने भी आइटम है ये इन पे फिट हो सकते हैं, इनसे काम ले सकते हैं, ये चीज़ और बताओ जी एक बार।
बिल्कुल जी बिल्कुल। देखिए, इससे आप पेड़ काट सकते हैं, इससे आप हेज ट्रिमिंग का काम कर सकते हैं।
जी।
इसके साथ आपने खपतबार निकालनी है, जैसे जड़ से निकालना है, इसका उपयोग किया जाता है, इसको अल्टरेट बीडर बोला जाता है। इसके साथ ही स्प्रे पंप लगा सकते हैं और स्प्रे पंप आप एक हजार फुट तक पाइप का जो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ आप मिट्टी चढ़ाने का काम कर सकते हैं, वाटर पंप लगा सकते हैं, बहुत सारी अटैचमेंट इसके साथ लगा सकते हैं। अगर गड्ढा करना है किसी किसान भाई ने, वो अलग से हमसे ये अर्थ उगर पड़ा है, ये ले सकता है।
अच्छा जी, ये गड्ढा करने के लिए है अपना।
जी जी, जिसके साथ ये ड्रिल बेटें होती हैं।
अच्छा ये उसके साथ में मिलती है।
जी
इनका अलग प्राइस है। जो जो चीजें फ्री में है वो ये आपने पांच आइटम बताए हैं सर।
जी जी, पांच के साथ एक टीलिंग अटैचमेंट।
हाँ, एक ये टीलिंग अटैचमेंट है जो कि साढ़े चौदह हजार में पड़ेगा। अगर आप ये नहीं लेते तो इसके तीन हजार रुपये कम हो जाते हैं।
बिल्कुल जी बिल्कुल
और ये पांचों बिल्कुल फ्री हैं जी।
बिल्कुल जी बिल्कुल। और एक आपने मुझे बोला कि वॉइस ऑफ द फार्मर बन गए राजा भाई, ये भाई साहब मेरे फार्मरों की बदौलत ही है, उन्होंने ही मुझे काम करना सिखाया है, उन्होंने ही मुझे प्रसार किया है कि आप आगे कैसे करिए, क्या हमें चाहिए, ये मेरे फार्मरों की बदौलत है। और ये हमारे फेवरेट क्यों हैं जो बताया है, क्योंकि ये सारे ही हमारे मिटिका जापान की टेक्नोलॉजी के बने हुए हैं। फोर स्ट्रोक का तो आज तक हिंदुस्तान में क्योंकि कॉपी हो जाता है, फोर स्ट्रोक का आज तक का कॉपी ही नहीं हो पाया, क्योंकि इसमें हमारा ढाई सौ एम एल मोबिल आता है और जितने भी फोर स्ट्रोक आपने हिंदुस्तान में देखे होंगे उसमें सौ से डेढ़ सौ मात्र मोबिल आता है। जितना ज़्यादा मोबिल रहेगा उतना ही ज़्यादा उसमें ताकत रहेगी।
देखिए आपकी ये जो आपका दिमाग है किसान भाइयों के लिए एक वरदान है। तो भाई देखिए machine की पूरी जानकारी सर ने दे दी है और विद प्राइस और क्या क्या इसके साथ में फ्री है, क्या क्या इसके काम है, हर एक बारीकी से जानकारी दी है। जो भी आप खरीदना चाहें अपना कोई हेल्पलाइन नंबर भी है सर?
देख, देखिए ये हमारा कंटेक्ट नंबर है, फार्मर भाई हमें फ़ोन कर सकते हैं, अगर आप फ़ोन ना उठाएं यही इसी पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर देखिए एक साल की हम गारंटी भी देते हैं, वारंटी और गारंटी में बड़ा फर्क रहता है। कोई भी हिंदुस्तान में ये नहीं बोल सकता कि हमने गारंटी नहीं दी। शर्त यह है बिल की फोटो और machine की फोटो, जो खराब हो गया फोटो भेज दीजिए, फोन करने की फार्मर भाई को जरूरत नहीं है, कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको फ्री भेजी जाएगी।
देखिए भाई इतना जो ख्याल रखना, मैं भी आपको सैल्यूट करता हूं अंकल जी, आप जरूर।
अरे नहीं नहीं, आप मेरे बच्चे हैं, मैं चाहता हूं कि आप खुश रहें, आप ऐसे ही जो फार्मर की सोच को आगे बढ़ाते रहें, बस मेरा यही धन्यवाद है। आप।
तो ये नंबर है भाई, देखिए इस पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज छोड़ सकते हैं और कहा कि भाई कोई ज़रूरत नहीं है आपको लेके आने की, machine आपके घर पे ही पहुंचेगी, कोई दिक्कत नहीं है। और ऐसे ही लगातार काम करते रहेंगे इन्हीं मशीनों पे। तो और भी कोई आप जानकारी चाहते हैं तो भाई आगे भी हमारे चैनल पे ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो राजा भाई जी की आती रहेंगी। जो भी नया प्रोडक्ट, नो नई machine तैयार होगी, फैक्ट्री में जाके भी कवरिंग करने की पूरी कोशिश करेंगे। राम राम, नमस्कार सभी को।